तैयारी है वैशाली चुनाव लड़ने का तैयारी है।
वैशाली से लड़ेंगे। और कोई आसपास का कोई उम्मीदवार आपके अगेंस्ट में कोई ऐसा लगता है?
अरे जब राजनीतिक है तो उम्मीदवार तो होगा ना और पार्टी सब भी लड़ाएंगे।
पर आप लड़िएगा चुनाव।
चिराग
क्या मैं तो लड़ूंगी चुनाव वैशाली।
लगता है चिराग पासवान वैशाली से आपको देंगे, मौका देंगे।
हाँ, मुझ पर विश्वास कर मौका देंगे।
एनडीए गठबंधन में सीट शेयरिंग हो गया है, लेकिन चिराग पासवान अब तक जो है सभी नामों का ऐलान नहीं किए हैं कि कौन जो है किस सीट से चुनाव लड़ेगा। एक तरफ जो है चिराग पासवान कुछ नामों की घोषणा किए हैं, जिसमें जो है अपने जीजा अरुण भारती का नाम जो है जमुई से, और वो नामांकन भी कर चुके हैं। लेकिन देखिए वैशाली हो, समस्तीपुर हो, और वही बात करें खगड़िया को लेकर के अभी भी सस्पेंस बना हुआ है कि कौन चुनाव लड़ेगा। अब इसी को लेकर के veena devi हैं जो वर्तमान सांसद हैं वैशाली की, उन्होंने कहा है कि हम जो है यहीं से चुनाव लड़ेंगे, चिराग पासवान पे पूरा भरोसा है और वो हमें टिकट देने जा रहे हैं। क्या कुछ कह रही है वर्तमान सांसद veena devi, सबसे पहले आप वो सुने।
मैम, वैशाली से क्या चुनाव लड़ने के क्या घोषणा नहीं,
तैयारी है वैशाली चुनाव लड़ने का तैयारी है।
वैशाली से लड़ेंगे। और कोई आसपास का कोई उम्मीदवार आपके अगेंस्ट में कोई ऐसा लगता है?
अरे जब राजनीतिक है तो उम्मीदवार तो होगा ना और पार्टी सब भी लड़ाएंगे।
पर आप लड़िएगा चुनाव।
चिराग
क्या मैं तो लड़ूंगी चुनाव वैशाली।
लगता है चिराग पासवान वैशाली से आपको देंगे, मौका देंगे।
हाँ, मुझ पर विश्वास कर मौका देंगे।
ठीक है, thank you.
तो आपने साफ तौर पर सुना, उनका कहना है कि देखिए हम वैशाली से ही चुनाव लड़ेंगे और चिराग पासवान पर पूरा भरोसा है कि वो हमें जो है वैशाली से टिकट दे रहे हैं, हम जो है यहीं से नॉमिनेशन करने जा रहे हैं। लेकिन अब तक जो फाइनल नहीं हुआ है कि वैशाली से कौन लड़ेगा। एनडीए गठबंधन की तरफ से चिराग पासवान की झोली में वैशाली का सीट गया है, लेकिन तय नहीं कर पा रहे हैं कि किसे टिकट देना है। veena devi ने ऐलान कर दिया है और दावा भी ठोक दिया है कि हम लड़ेंगे तो वैशाली से ही लड़ेंगे और चिराग पासवान हमें टिकट भी दे रहे हैं। देखिए लगातार जो है चर्चाएं हो रही है कि चिराग पासवान जो भी उनके विरोधी रहे हैं, जो जो है पाला बदल लिए थे, उन्हें टिकट नहीं देंगे। लेकिन veena devi कह रही है कि पूरा भरोसा है चिराग पासवान पर और फिर से हम पर भरोसा जताएंगे और वहीं से टिकट दे रहे हैं, क्योंकि जिस तरीका से चर्चाएं हो रही है, महबूब केसर अली का हो, प्रिंस पासवान का हो या उनके जो चचा हैं उसको लेकर के। लेकिन देखिए दूसरी तरफ veena devi ने दावा कर दिया है और साफ तौर पे कहा है कि हम लड़ेंगे तो वैशाली से ही लड़ेंगे और चिराग पासवान हम पे पूरा भरोसा जता रहे हैं। और इसीलिए वो कह रही है कि देखिए जिस तरीका से चर्चाएं हो रही है, किसी की नामों की चर्चा उससे कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, हम लड़ने जा रहे हैं वो भी वैशाली से। अब देखना दिलचस्प रहता है कि आखिर चिराग पासवान कब तक जो है उम्मीदवारों की घोषणा करते हैं, जिन उम्मीदवारों की घोषणा अब तक वो नहीं किए। Kamlesh Kumar, live Bihar, Patna.
Live Bihar YouTube पर सब्सक्राइब और Facebook पर लाइक ज़रूर करें।